तो गाइस सबसे पहले हमें किसमें अपडेट करना है? वर्ड क्लास में अपडेट करना है। क्यों? क्योंकि गाइस उसी में हमारे कंस्ट्रक्टर है, उसी में हमारे पैरामीटर हैं, वही हमारे गेटर मेथड है, वो स्टेट है हमारी, राइट। जहाँ पे डिक्लेयर है, आप सबसे पहले जहाँ पे डिक्लेयर होती हैं चीजें उन्हें चेंज करते हैं। क्यों? क्योंकि वही हमें क्या दे रहे हैं, डेफिनेशन दे रहे हैं, डिक्लेयर कर रहे हैं गाइस। तो वर्ड क्लास में हमारी क्या है, कंस्ट्रक्टर्स गिवन है, स्टेट गिवन है हमारे पूरे उसकी। तो हम स्टेट को चेंज करेंगे सबसे पहले, इसलिए हम क्या चेंज करेंगे, वर्ड क्लास। तो वर्ड क्लास में सबसे पहले हम चेंज करेंगे, एक तो उसका वेरिएबल बनाएंगे, उसका कंस्ट्रक्टर चेंज करेंगे गाइज, और थर्ड चीज हम क्या करेंगे उसमें उसका गेटर मेथड बनाएंगे। तो वर्ड क्लास में ये तीन चेंजेस होने हैं गाइज जो हमें बहुत जरूरी, अगर हम नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली कुछ नहीं होगा। सेकंड स्टेप में गाइज हमें क्या करना है, update the creation of our list of word using an updated word constructor. हमें क्या करना है, एक उसको वर्ड को अपडेट करना है किसके थ्रू, कंस्ट्रक्टर के थ्रू। ओके, वो भी कर लेंगे गाइस। उसके बाद क्या करना है, update the on item click listener to play the correct sound per word. इसके बाद हमें क्या करना है, ऑन आइटम क्लिक लिसनर को अपडेट करना है ताकि वो सही वर्ड प्ले कर सके, सही ऑडियो प्ले कर सके पर वर्ड, राइट। उसके बाद जब हमारे ये तीन स्टेप हो जाए उसके बाद यही प्रोसेस हमें बाकी थ्री रिमेनिंग एक्टिविटीज पे भी परफॉर्म करना है गाइस। तो जल्दी से चलते हैं एंड्रॉइड स्टूडियो पे और देख लेते हैं गाइस ये प्रोसेस कैसे होगा। तो गाइस यहाँ हम आ चुके हैं अपनी नंबर एक्टिविटी में, और सबसे पहले गाइस हम किस पे चल लेते हैं, वर्ड एक्टिविटी में चल लेते हैं अपने, सॉरी वर्ड एक्टिविटी कह रहा हूँ, वर्ड ऑब्जेक्ट में चल लेते हैं, जहाँ पे जल्दी से हमें कुछ चेंजेस करने हैं। सबसे पहले तो गाइस मैं यहाँ पे एक पैरामीटर डिफाइन कर देता हूँ, क्योंकि मुझे किस टाइप का पैरामीटर चाहिए, प्राइवेट टाइप का ही पैरामीटर चाहिए। किसके लिए, ऑडियो के लिए गाइस। अब हम किसके लिए बना रहे हैं पैरामीटर, आपको इस चीज का ध्यान रखना है गाइस कि अब जो हम पैरामीटर बना रहे हैं वो किसके लिए बना रहे हैं, ऑडियो के लिए बना रहे हैं, राइट। तो गाइस एक जल्दी से हम क्या बना लेते हैं, प्राइवेट, अ, वेरिएबल बना लेते हैं। तो यहाँ पे जल्दी से हम लिख देते हैं प्राइवेट, और किस टाइप का होगा गाइस, ये इंटीजर टाइप का होगा। तो मैं यहाँ पे जल्दी से इसे बना देता हूँ एम ऑडियो। तो गाइस सिंपल यहाँ पे रिसोर्स ही लिख देते हैं, रिसोर्स आईडी। ओके, तो गाइस यहाँ पे मैंने एक क्या बना दिया है, वेरिएबल बना दिया है, किस टाइप का, प्राइवेट टाइप का, जो क्या है इंटीजर टाइप डेटा टाइप का है। तो उसमें क्या है, एम ऑडियो रिसोर्स आईडी, यहाँ पे आर छूट गया गाइस। तो ये क्या हो गया हमारा रिसोर्स आईडी हो गया। मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ एक बार, बार बार लिखने से बेटर है। तो गाइस अब हमें क्या करना है, इसमें अब जल्दी से हमें कंस्ट्रक्टर में चेंजेस करने हैं। किस चीज के लिए, यहाँ पे क्या ऐड कर देंगे, एक इंटीजर टाइप का क्या, एक ऑडियो रिसोर्स कर देंगे, और यहाँ पे चेंजेस कर देते हैं जल्दी से। ये क्या हो गया, एक ऑडियो रिसोर्स हो गया यहाँ पे। तो ये तो हो गया गाइस ऑडियो रिसोर्स। और यहाँ पे जल्दी से हम क्या कर देते हैं, जो इसकी ऑडियो रिसोर्स में हम क्या डाल देते हैं, इसका वेरिएबल डाल देते हैं ऑडियो रिसोर्स। तो गाइस यहाँ पे हमारा कंस्ट्रक्टर पूरा हो गया, लेकिन आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि ये जो ऑडियो वाले चेंज हैं ये हमारे दोनों उसमें होंगे, राइट, क्योंकि हमारी इमेजेस तो ऐसी नहीं कि किसी में थी किसी में नहीं थी, राइट, लेकिन ऑडियो फ्रेज में भी है और ती, बाकी तीनों एक्टिविटीज में भी है, तो इसलिए दोनों ही कंस्ट्रक्टर में हमारे क्या हो गया, ऑडियो फाइल्स जाएंगी गाइस। तो इस चीज का आप लोग ध्यान रखना, जो ऑडियो रिसोर्स है वो किस में होगा, दोनों में ही चेंजेस होने हैं गाइस। अब हमने क्या कर लिया, स्ट्रिंग बना लिया, अपने कंस्ट्रक्टर में चेंजेस कर लिया गाइस। अब सिंपल हमें क्या करना है, बेसिकली जल्दी से अब हमें किसमें चेंजेस करना है, अपने एक गेटर मेथड और बनाना है, किसका, पब्लिक, क्योंकि हमारा जो स्ट्रिंग है वो क्या है, किस टाइप का है, प्राइवेट टाइप का है। तो अब जल्दी से क्या बना लेते हैं, एक पब्लिक टाइप का गेटर मेथड। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा, यहाँ पे हो गया हमारा गेट ऑडियो रिसोर्स। तो हमने यहाँ पे बना लिया गाइस जल्दी से एक ऑडियो रिसोर्स एंड यहाँ पे हमने क्या दे दी, उसकी एक बॉडी दे दी। बॉडी में जल्दी से हम क्या कर लेते हैं, एक यहाँ पे इसे क्या कर देते हैं, रिटर्न कर लेते हैं गाइस। तो यहाँ पे रिटर्न क्या कर दिया हमने, M audio resource ID return कर दी। और यहाँ पे हमारा क्या क्रिएट हो गया गाइस, वर्ड की जो हमारी तीनों चेंजेस थे वो कंप्लीट हो गए हैं। तो आप जल्दी से चलते हैं किसकी, नंबर एक्टिविटी की तरफ गाइस। तो गाइस हमारा जो चेंजेस हैं, हमने फर्स्ट वाली जो क्लास है, जो फर्स्ट वाला स्टेप था हमारा जिसमें हमें वर्ड क्लास अपडेट करना था, वो स्टेप हमने ऑलरेडी क्या कर चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं। अब क्या देखना है गाइस हमें, अब देखना है हमें कैसे हमें सेकंड वाला स्टेप जो हमारा कंस्ट्रक्टर वाले वर्ड्स जो अपडेट करने थे वो जल्दी से वर्ड्स, वर्ड्स में जाके अपडेट करते हैं, राइट। जो उसके पैरामीटर्स थे, अभी तक हम क्या पैरामीटर पास कर रहे हैं, दो पैरामीटर पास कर रहे थे या तीन पैरामीटर, फ्रेजेस में दो पैरामीटर पास कर रहे थे, बाकी वर्ड्स में हम तीन पैरामीटर पास कर रहे थे। अब हमें क्या करना है, चार पैरामीटर पास करने हैं एंड फ्रेजेस में तीन पैरामीटर पास करना है। एंड्रॉइड स्टूडियो चलते हैं, उसमें देख लेते हैं कैसे चेंजेस करने हैं। तो गाइस जल्दी से चलते हैं अपनी नंबर एक्टिविटी पे। एंड नंबर एक्टिविटी में हमारे यहाँ पे क्या है, बेसिकली अब हमारी यहाँ पे अगर नंबर एक्टिविटी में देखो तो वन टू एंड थ्री वेरिएबल्स हैं, लेकिन हमें क्या करना है, तीन वेरिएबल, चार वेरिएबल करने हैं गाइस यहाँ पे। और उससे पहले गाइस, इससे पहले मैं भूल जाऊँ, आपको ये चीज़ करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आप अपनी सारी एक्टिविटीज़ खोल के ये चेंजेस ज़रूर कर लें। तो जल्दी से मैं colour activity, family activity and phrase activity भी ओपन कर लेता हूँ। इसके जल्दी से साइज थोड़ा बड़ा कर लेते हैं गाइस, ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो। एंड इससे भी बड़ा कर लेते हैं एंड कलर एक्टिविटी को भी थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे नंबर एक्टिविटी में बेसिकली हमें हर जगह सबसे पहले आप ये चेंज कर लें कि जो हमारी एरे लिस्ट है, इससे पहले हमें क्या लिखना है, फाइनल। यहाँ पे फाइनल हम इसलिए लिख रहे हैं गाइस, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है, बट हमें जो एरे लिस्ट बनानी है, ये जो फाइनल इंडेंटेशन चाहिए हमें, वो इसलिए चाहिए क्योंकि जो हमारा ऑन आइटम क्लिक लिसनर है, इसमें थोड़ी सी एक आ, इसकी प्रॉब्लम है कि जो स्कोप की प्रॉब्लम होती है गाइस, जो एक या तो ग्लोबल वेरिएबल लेगा ये, या फिर अगर वो लोकल वेरिएबल हैं तो वो ग्लोबल हो, वो फाइनल होने चाहिए। इसमें एक ही कंडीशन होती है, हम या तो ग्लोबल वेरिएबल जैसे हमारा एम मीडिया प्लेयर है तो एक ग्लोबल वेरिएबल है, हम इसे तो सिंपल करवा सकते थे किसमें, set on item click listener में। लेकिन अगर हमारा लोकल वेरिएबल है जैसे ऑन क्रिएट के अंदर है तो ये क्या है, लोकल वेरिएबल है गाइस, तो लोकल वेरिएबल को हमें फाइनल करना पड़ेगा तभी वो सेट ऑन क्लिक लिसनर में वर्क करेंगे। तो थोड़ा सा ये हमारा एक टेक्निकल है थोड़ा सा, तो आप इससे फाइनल जरूर कर लें, वरना आपकी एरर आएगी गाइस इसमें और ये रन नहीं होगा। तो जल्दी से पहले इसमें पहले यही स्टेप कर लेते हैं गाइस, सारे उसमें क्लास में एरे लिस्ट में जल्दी से पहले फाइनल कर लेते हैं। और आप जैसे इसमें देख सकते हो इसमें क्या है, एरर आ रही है क्योंकि अब हम जो हमारे दो वाले कंस्ट्रक्टर थे उसमें तीन इनपुट है, जबकि इसमें खाली दो आ, दो पैरामीटर्स दे रखे हैं, राइट। तो इसकी वजह से इसमें एरर आ रही है। तो जल्दी से हम और उसमें भी चेंज कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे जल्दी से मैं क्या दे देते हैं, वैल्यू देनी है हमें। आप यहाँ पे नीचे आपको याद होगा आर डॉट रॉ नंबर वन दिया था, ऐसी अब हमें यहाँ पे क्या देनी है, आर डॉट रॉ डॉट। जैसे ही मैं यहाँ पे नंबर लिखूंगा आप देख सकते हो यहाँ पे सारी क्या आ गई है, वैल्यू आ गई है। तो यहीं वन बाय वन गाइस यहाँ पे से थोड़ा स्लाइड कर लेते हैं। तो वन बाय वन गाइस आपको क्या करना है, ऐसी ही ऐड करने हैं इसे सारे इसमें ऐड करके आपको क्या आ जाएगा, जो ऑडियो फाइल्स हैं गाइस वो ऐड हो जाएंगी आपकी। तो गाइज हमारी यहाँ पे जो नंबर एक्टिविटी है उसमें मैंने सारी फाइल्स ऐड कर दी हैं, जैसा आप देख सकते हो। अब हमारे कितने हो गए, चार पैरामीटर्स हो गए हैं यहाँ पे। एक हो गई हमारी मिवॉक, एक हो गई डिफॉल्ट ट्रांसलेशन जो है नंबर वन, फिर हो गई मिवॉक ट्रांसलेशन, उसके बाद हो गई हमारे आइकन्स, और उसके बाद क्या हो गई हमारी ऑडियो फाइल्स। तो गाइज यही चेंजेस हमें जल्दी से किसमें करना है, कलर एक्टिविटी में भी करना है और फैमिली एक्टिविटी और फ्रेज एक्टिविटी। तो जल्दी से आप ये चेंजेस गाइज उसमें कर लीजिए। तो गाइज जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ज़्यादातर सब में ही चेंजेस कर दिए, फैमिली में भी चेंजेस हो गए हैं, कलर्स में भी मैंने चेंज कर दिया है और नंबर हम ऑलरेडी चेंज कर चुके थे, राइट। तो गाइस अब हमारा क्या हो चुका है, हमने फर्स्ट एंड सेकंड स्टेप हमारा कंप्लीट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, अपना अपडेट करना है किस किसको, ऑन आइटम क्लिक लिसनर को, ताकि वो इंडिविजुअल क्लिक पे सही साउंड प्ले कर सके, राइट। जल्दी से चलते हैं एंड्रॉइड स्टूडियो पे और इसे अपडेट करते हैं गाइस। तो गाइस यहाँ पे हम आ चुके हैं अपनी एंड्रॉइड स्टूडियो में और यहाँ पे हम सबसे पहले कर लेते हैं अपने नंबर उसमें चेंज, नंबर एक्टिविटी में चेंज। जैसे आप देख सकते हो जो हमारी आ, ये था set on item click listener, अब हमें इसमें चेंजेस करना है, राइट। तो हमारा जो ऑन आइटम वाला मेथड था बेसिकली इसमें हमारे पास क्या क्या था, अडेप्टर व्यू था, व्यू है, पोजीशन है, आईडी है। मैंने आपको ऑलरेडी चारों की बता दी कि क्या फंक्शनैलिटी है, राइट। अब गाइस जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे literally R dot R dot raw dot number one already fix है कि यहाँ पे एक ही फाइल क्लिक होनी है। अब हमें क्या चाहिए कि इंडिविजुअल वर्ड पे जैसी वो उस फिक्स पोजीशन पे आए वो उसी पे क्लिक हो, राइट। तो गाइज हम ये कैसे पॉसिबल है, अगर मैं जो हमारे वर्ड्स हैं यहाँ पे एरे लिस्ट के उसकी क्या कर लूं, पोजीशन ले लूं। तो मैंने आपको क्या बताया था, हमें क्या चाहिए, पोजीशन चाहिए। तो गाइज अगर मुझे उस वर्ड की पोजीशन मिल गई जो हम यहाँ पे कर रहे हैं, वर्ड्स डॉट गेट, गेट से क्या हो रहा है, पोजीशन हमने फेच कर लिया, राइट। फेच करके जब मैं उस पर ऑडियो फाइल प्ले करूंगा तो पोजीशन के करस्पॉन्डेंस में क्या प्ले हो जाएगी, ऑडियो। तो इससे हमें सही इंडेक्स की जो वैल्यू पे हमारा वर्ड पड़ा हुआ है उस पर क्या प्ले हो जाएगी, साउंड प्ले हो जाएगी गाइस। तो गाइस ये वाली मैं पोजीशन कहीं पे डाल डालनी भी पड़ेगी, तो मैं जल्दी से इसे एक इसका वर्ड का एक जल्दी से वेरिएबल बना देते हैं गाइस, एंड यहाँ पे हो चुका है, ये आ चुका है हमारे, मतलब जो एक्सेस करना है हमें। गाइस एक चीज और है, यहाँ पे हो सकता है कुछ लोगों की एरर आए, तो वो एरर इसलिए आएगी जिसने यहाँ पे फाइनल नहीं लिखा होगा एरे लिस्ट में, तो वो एरर यहाँ पे आएगी क्योंकि मैंने जैसा आपको बताया था जब तक वो ग्लोबल वेरिएबल होगा वो एक्सेस नहीं कर सकता। तो जब तक हम यहाँ पे फाइनल नहीं कर देंगे वर्ड्स को, क्योंकि एरे लिस्ट में हमें चेंजेस करना है, तो इसका जो वर्ड है ये फाइनल पूरी की पूरी एरे लिस्ट फाइनल होगी तभी हमारा यहाँ पे करेक्ट आएगा, वरना यहाँ पे हमें यहाँ पे एरर आएगी गाइस। जो मैं आपको बता रहा था कि एरर आएगी वो यहाँ पे आएगी हमारी बेसिकली। इसके बाद गाइस अब मुझे क्या करना है, सिंपली अगर मैं यहाँ पे वर्ड को कॉल करा लूँ, क्या है हमारा जो गेटर मेथड है मैं उसे ले लूँ यहाँ पे, तो गाइस यहाँ पे मेरी गेट ऑडियो रिसोर्स आईडी, अब आप समझ सकते हो यहाँ पे बेसिकली क्या हो गया, मैंने ऑडियो जो हमारा ऑडियो जिसमें स्टोर हो रही थी कंस्ट्रक्टर, उसने यहाँ पे मैंने कॉल करा लिया है। तो इंडिविजुअल वर्ड पे अब क्या होगा, क्लिक जैसी ही होगा, click item on click item listener का क्या काम था, लिस्ट व्यू पे जैसी इंडिविजुअल क्लिक हो तो बेसिकली हमने क्या करा, पहले पोजीशन ले ली, इंडिविजुअल पोजीशन हमने किस में स्टोर कर दी, एक वेरिएबल में वर्ड टाइप के, जो किसका है हमारा ऑब्जेक्ट टाइप का है, जिसके कंस्ट्रक्टर में हम ऑलरेडी सारे चेंजेस कर चुके हैं गाइस, और हम इसे फाइनल भी कर चुके हैं। तो सिंपल हमारा सब हो चुका है गाइस यहाँ पे। अब हमें दो तीन चीजें गाइस जल्दी से सही करनी है इसमें, अब बाकी एक्टिविटीज में भी चेंजेस कर लेते हैं। एक तो हम ये प्राइवेट मीडिया प्लेयर जल्दी से कॉपी कर लेते हैं जो हमारा यहाँ पे था, इसे हमें ग्लोबल वेरिएबल ही हर एक्टिविटी में कॉपी करना है, तो कलर एक्टिविटी में कॉपी कर दिया है मैंने गाइस, फैमिली एक्टिविटी में कॉपी कर दिया है एंड फ्रेज एक्टिविटी में कॉपी कर दिया। ओके, तो ये गाइस सब में कॉपी हो चुका है। और आप इस बात का ध्यान रखना है यहाँ पे ओवरराइट के ऊपर ही क्या पेस्ट करें आप लोग, वरना ये एरर आ जाएगी। और इसके बाद एक चीज और कर लेते हैं गाइस, चेंजेस कहाँ हुए हैं, लिस्ट व्यू आइटम यहाँ से चेंजेस हुए हैं राइट। तो मैं इसे यहाँ से कर्ली ब्रेसेस नीचे तक कॉपी कर लेना गाइस, ताकि आपकी इसमें कोई एरर ना हो जाए। तो मैं यहाँ से इसे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, इसमें जल्दी से बाकी सब में पेस्ट, इसमें जल्दी से पहले चेंजेस कर लेते हैं गाइस। हमें इसमें क्या क्या चेंज करना है, इसमें यहाँ पे क्या है नंबर एक्टिविटी डली हुई है, सबसे पहले क्या करनी है हमें कलर एक्टिविटी करनी है। ओके, तो यहाँ पे कलर एक्टिविटी हो गई है और यहाँ पे गाइस हमें और कोई चेंजेस नहीं करना है, बस हो गया है हमारा राइट, कोई एरर भी नहीं है। अब जल्दी से इन दो को भी सिलेक्ट करके कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। और गाइस इस चीज का ध्यान रखिएगा आप कि कर्ली ब्रेसेस या तो आप नीचे तक पूरा सिलेक्ट करना है या फिर बीच तक का, मतलब कर्ली ब्रेसेस ध्यान रखें कि कहाँ के सिलेक्ट हो रहे हैं, वरना इसमें आपकी बहुत गंदी वाली एरर आती है गाइस। तो यहाँ पे फैमिली एक्टिविटी डाल दी हमने, यहाँ पे फ्रेज एक्टिविटी भी गाइस हमने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दी है। हम जल्दी से इसे भी चेंज कर लेते हैं। ये नंबर एक्टिविटी को आप क्या कर देते हैं, फ्रेज एक्टिविटी। यहाँ पे हमारी ऑलमोस्ट सारी चीजें पूरी हो गई। एक बार क्विक रिव्यू कर लेते हैं, सारी चीजें हो गई, हमने एरर लिस्ट को भी फाइनल कर दिया है और बेसिकली अब हमारी कोई एरर इसमें नहीं बची है गाइस। कलर एक्टिविटी भी हमारी पूरी हो गई है, फैमिली एक्टिविटी में भी हमने फाइनल भी ले लिया और इसमें और बीच में भी कोई पोजीशन, सारी पोजीशन भी दे दी है।
सब सही है गाइस। तो अब जल्दी से इसे रन करवा के एमुलेटर में एक बार देख लेते हैं कि इसकी क्या हमारे पास आउटपुट आ रहा है गाइस। तो गाइस यहाँ पे हमारा एमुलेटर रन हो चुका है और जल्दी से एक बार क्लिक करके देख लेते हैं। नंबर एक्टिविटी में खोल लेते हैं, ओटी को पे क्लिक करके देख लेते हैं।
Otíko.
तो यहाँ पे हमारा ओटी को अच्छे से प्ले हो रहा है। फोर पे क्लिक करके देखा, ओईसा अच्छे से क्लिक हो रहा है।
Oísa.
एक बार जल्दी से पीछे सारे उस पर क्लिक करके देख लेते हैं। फैमिली मेंबर्स में, मदर में आटा अच्छे से प्ले हो रहा है।
Áta.
इसके बाद कलर्स में जाके देख लेते हैं गाइस, रेड अच्छे से प्ले हो रहा है,
Watéti. Takháki.
ये ब्राउन अच्छे से प्ले हो रहा है गाइस हमारा। एंड एक फ्रेजेस में और देख लेते हैं जल्दी से,
Ó:ienhse'.
वो यासट भी अच्छे से प्ले हो रहा है गाइस। तो ये हो गए हमारा पर वर्ड हमारी ऑडियो फाइल गाइस। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, ये बहुत मेजर एक हमारी कोडिंग सेशन था गाइस, जिसमें बहुत टफ कॉन्सेप्ट थे और अगर आप यहाँ तक पहुँच चुके हो और आप बिल्कुल सही विदाउट एनी एरर आपका कोड रन हो रहा है, कांग्रेस टू यू। क्योंकि इसके बाद हम थोड़े और कॉन्सेप्ट देखते हैं। इसके बाद हम एसिंक्रोनाइजेशन और भी बहुत से कॉन्सेप्ट हैं अभी जो हमें समझने हैं, तो बने रहिए गाइस।